Welcome to Bitinning. साथ में मिलके शुरू करते हैं जिंदगी की दूसरी इनिंग। Uganda के अंदर 12 trillion US dollar worth of gold मिलने की संभावना है। वहाँ पे जो नई माइंस हैं, 12 trillion US dollar worth of gold मिला है Uganda के अंदर। पूरी दुनिया जब से सृष्टि की रचना हुई है तो पूरी दुनिया के अंदर 11.5 trillion US dollar worth of gold है इस समय। 11 trillion US dollar worth of gold है दुनिया में इस वक्त। और सोचो कि अकेले Uganda के अंदर 12 trillion worth of you know 12 trillion US dollar worth of gold मिला है। इसका मतलब क्या है? इसका आपके पास अगर Gold है उस पे क्या इसका इफेक्ट होगा, अगर आप Crypto में है तो उसका क्या मतलब है, उस पे क्या इफेक्ट होगा, Bitcoin अगर आपके पास है तो उस पे क्या इफेक्ट होगा, दोनों को कंपेयर करेंगे और एक लास्ट में कंक्लूजन पे आएंगे कि अच्छा Gold और Bitcoin के बारे में भी हम you know चर्चा करेंगे कि यार Gold की सप्लाई, Bitcoin की सप्लाई जो लिमिटेड सप्लाई है उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। और जो स्टोर ऑफ वैल्यू जिसकी हम बात करते हैं कि Gold बेहतर स्टोर ऑफ वैल्यू है या Bitcoin बेहतर स्टोर ऑफ वैल्यू है, इस चर्चा के बाद ये you know इस डिस्कवरी के बाद और इम्पोर्टेंट हो जाता है इन मुद्दों पर डिस्कस करना। बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला आज का वीडियो। वीडियो का मतलब ही यही है कि हमेशा Bitinning के चैनल का मतलब यह है कि आपको एक अच्छी एजुकेशन देना, उन टॉपिक्स पे ऐसे ऐसे मुद्दे और ऐसी ऐसी चीजें डिस्कस करना, ऐसा नए फैक्ट्स आपके सामने प्रेजेंट करना कि आप लिटरली आप स्पेल बाउंड हो जाओ, आपको कि नहीं यार मजा आया लिटरली। ठीक है, तो सबसे पहले पहले मैंने ये बात बोली है, क्या इस इस बात का प्रूफ क्या है, पहले उस प्रूफ को देख लीजिए। तो मैं सबसे पहले अपनी स्क्रीन को शेयर करता हूँ, राइट। तो ये मैंने स्क्रीन शेयर करी, आप ये देख सकते हो article, Uganda claims exploration survey discovered 31 million metric tons of gold, ठीक है, Uganda के अंदर। और अगर हम जाए माइनिंग रिव्यू डॉट कॉम, जो सिर्फ माइनिंग पे एक मैगजीन है, वो भी क्लेम कर रही है 29 जून को कि Uganda discovers gold deposit worth 12 trillion US dollar. इसका मतलब क्या है? देखिए, सबसे पहले हम सबको ये जानना जरूरी है कि Gold जो है वो माइन होता है, राइट। और Gold एक नेचुरल रिसोर्स है। जब से you know धरती का धरती एग्जिस्टेंस पे आई है, राइट, तो एटम्स आपस में टकराए और उसके बाद जो है Gold जो है वो एक नेचर की you know एक प्रकृति की देन है। इसको किसी आदमी ने नहीं बनाया, इसको नेचर ने बनाया। और किसी टाइम पे कोई एक ऐसा शख्स होगा, Gold ऐसा तो है नहीं कि आदमी जब इस दुनिया में पैदा हुआ तो उसको Gold की इंपॉर्टेंस का पता था। किसी जमाने में कभी किसी पॉइंट ऑफ टाइम पे you know gold की डिस्कवरी हुई होगी और Gold को पहले एज अ यू नो उसके उसकी जो प्रॉपर्टीज हैं, जैसे जो हार्ड मेटल है, शाइनिंग मटेरियल है, तो उसको एज अ ज्वेलरी सदियों से, सालों से यूज किया जा रहा है। अब उसके कुछ इंडस्ट्रियल यूजेज भी हैं Gold के, लेकिन बहुत ज़्यादा कोई इंडस्ट्री में यूजेज नहीं, लेकिन फिर भी उसके आज के डेट में इंडस्ट्री के अंदर उसके काफ़ी यूजेज हैं। और Gold का जो प्राइमरी यूजेज ये है कि as a store of value उसको देखा जाता है। स्टोर ऑफ वैल्यू की सदियों से अगर हम देखें, हमारे एंशिएंट वर्ल्ड से हम देखें तो स्टोर ऑफ वैल्यू में आपस में हमने पहले भी ये सुना है कि जो मनी है वो आपस में हमेशा फाइट करती रहती थी कि कौन सी बेहतर फॉर्म ऑफ मनी है, क्योंकि मनी एक ऐसी चीज है जो डे वन से इंसान को हमेशा उसकी जरूरत पड़ी, क्योंकि इंसान को अगर मीडियम ऑफ एक्सचेंज की तरह अगर कोई चीज खरीदनी है, कोई चीज बेचनी है, उसे अगर एक्सचेंज करनी है दो चीजें, दो इंसानों को, तो बार्टर सिस्टम था। बार्टर सिस्टम के अंदर प्रॉब्लम बहुत सारी थी, क्योंकि अगर मुझे एप्पल, मेरे पास एप्पल है और आपके पास ऑरेंज है और आपको यू नो एप्पल नहीं खाना है मेरे, आपको तो बनाना खाना है, तो फिर बड़ी प्रॉब्लम हो जाती थी कि एक यू नो एक कॉमन मीडियम ऑफ एक्सचेंज एक अ, होना जरूरी थी। तो मनी का एक बड़ा इंपॉर्टेंट फंक्शन था। इसीलिए जब इंसान बार्टर सिस्टम से यू नो उसने एक बेहतर मीडियम ऑफ एक्सचेंज ढूँढने की कोशिश करी तो बहुत सारी चीजें उसने ढूंढी, लेकिन जो सबसे लंबे समय तक जो पर्टिकुलर फॉर्म ऑफ मनी जिसका मनी के तौर पे as a medium of exchange जिसका यूज हुआ, जिसको as a unit of account use हुआ, जिसके अंदर लोग पूरी दुनिया के अंदर ज्यादातर देश, मतलब ज्यादातर से मैं जब कह रहा हूँ तो 99.9% देश उस मेटल पे जिनका यकीन था वो Gold था। तो Gold ने सबका पूरी दुनिया को एक किया, पूरी दुनिया का एक मॉनेटरी नेटवर्क था जिसके अंदर पूरी दुनिया का विश्वास था, और उसने कहीं ना कहीं ये चीज जो हासिल करी वो अपनी प्रॉपर्टीज की वजह से हासिल करी। और Gold की बड़ी जबरदस्त प्रॉपर्टी थी। एक तो Gold ड्यूरेबल था, Gold जो है वो पोर्टेबल था। Gold ड्यूरेबल मतलब कि लंबे समय तक Gold चलता है, रखा रहे तो हजारों साल तक। आज भी कई हजारों साल पुराना Gold जो जमीन के नीचे से मिलता है तो वो Gold ही होता है। वो ना पिघला होता है, ना खराब होता है, ना उसके अंदर फंगस लगी होती है। Gold जो है वो पोर्टेबल था, मतलब उसको आप कहीं भी ट्रांसफर कर सकते हो, ले जा सकते हो। थोड़ा भारी भरकम होता है ले जाने में, लेकिन अगर आपके पास मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है तो उसके अंदर आप एटलीस्ट उसको ले जा सकते हो। वो कोई पहाड़ नहीं है कि जिसको आपको पहले तोड़ना पड़ेगा। आपको Gold अगर आपके पास है तो आप Gold को ले जा सकते हो। Gold डिविजिबल है, Gold के छोटे टुकड़े भी हो सकते हैं, कॉइन्स बन सकते हैं, बार्स बन सकती हैं, Gold की ज्वेलरी बन सकती है, अंगूठी बन सकती है। Gold छोटे-छोटे टुकड़ों में भी बन हो सकता है। Gold वेरीफाइबल है, Gold को वेरीफाई करना भी आसान है कि ये प्योर Gold है या ये प्योर Gold नहीं है। तो Gold एक exchange of medium of exchange की तरह भी यूज हो सकता है कि Gold को से आप चीजें भी खरीद सकते हो। Gold का यूनिट ऑफ अकाउंट भी है, तो सदियों से Gold के अंदर चीजों को यू नो तोला जाता था। यूनिट ऑफ अकाउंट का मतलब ये कि अगर मुझे सपोज करो मोबाइल है, लैपटॉप है, अ, मेरे पास कुछ साइकिल है, मेरे पास आलू, सब्जी, इन सबको हम आईएनआर में एक यू नो असाइन कर देते हैं ना इसकी वैल्यू। तो सदियों से Gold के अंदर ये एक अशरफी, दो अशरफी, आधी अशरफी, दस ग्राम, तो इन तो एक यूनिट ऑफ अकाउंट आप चीजों को असाइन कर देते थे। तो ये Gold की बड़ी खासियत थी। और सबसे बड़ी बात, Gold जो है वो स्केर्स एसेट था। स्केर्स एसेट का मतलब ये है कि Gold की माइनिंग बहुत आसान नहीं थी। Gold ने अपना रुतबा इसीलिए पाया इतने सालों से कि Gold की माइनिंग करना बहुत मुश्किल काम है। Gold को माइन, क्योंकि Gold एक ऐसी चीज है जो प्रकृति की देन है, प्रकृति के नीचे, जमीन के नीचे है, अ, समुद्र के नीचे है, पहाड़ों के अंदर है, कहाँ पे है ये किसी को नहीं पता। इसलिए Gold माइन को ढूंढना बड़ा मुश्किल काम होता है और Gold को अगर माइन को ढूंढ भी लिया तो Gold को एक्सट्रैक्ट करना उससे भी मुश्किल काम होता है। इसीलिए जो Gold की सप्ल-, Gold की डिमांड बहुत ज्यादा रही सदियों से, आज भी है, लेकिन जो Gold की माइनिंग है वो जो सप्लाई है वो पीछे से लिमिटेड है। वो ऐसा नहीं है कि जैसे आज डिमांड बढ़ी तो पीछे से सप्लाई बढ़ गई। जैसे मैं आपको छोटा सा उदाहरण दूं, जैसे अ, हम अगर ये देखें कि अगर Gold की जो सब, अ, Gold, अगर हम ऑल्ट कॉइन्स की बात करें या हम कोई फियाट करेंसी की बात करें, तो सप्लाई को बढ़ाना बहुत आसान है। मतलब मनी प्रिंटिंग करना, या सपोज हम ऑल्ट कॉइन के अंदर अगर हम जाए कि सप्लाई अ, बढ़ानी है टोकन्स की, तो खट से सप्लाई बढ़ जाती है यू नो ऑल्ट कॉइन्स के अंदर। मैं Bitcoin की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं और कुछ ऑल्ट कॉइन्स की बातें कर रहा हूँ कि अनलिमिटेड सप्लाई होती है। जैसे डोज में चले जाओ, शिबा में चले जाओ, कई कॉइन्स के आपने नाम सुना होगा जहाँ पे कोई लिमिटेड सप्लाई नहीं है, हर पल हर दिन उनकी सप्लाई मार्केट में आ रही है। तो सिमिलरली Gold के साथ क्या है कि Gold के जितनी डिमांड Gold की है पीछे से उतनी सप्लाई नहीं बढ़ती, क्योंकि Gold लिमिटेड है। अगर Gold की माइनिंग माइन मिल भी जाए तो उसके अंदर से Gold को एकदम सारा Gold एक्सट्रैक्ट नहीं होता है, उसका एक पूरा प्रोसेस है, माइनिंग का प्रोसेस है, ठीक है। ये Gold को बहुत स्केर्स और लिमिटेड और ये फीचर्स उसको बहुत स्ट्रांग बनाते थे। इसी की वजह से लोग अप, लोग काम करते थे जीवन में और अपनी जो गाड़ी कमाई थी उसको Gold के अंदर प्रिजर्व करते थे। क्यों प्रिजर्व करते थे? क्योंकि Gold जो है वो अ, उसकी जो सप्लाई है पीछे से वो लिमिटेड है। वो लिमिटेड नहीं कहूँगा, स्केर्स है। मतलब लिमिटेड तो ये हो गया कि बिल्कुल नंबर पता है। Gold अ, कितना है जमीन के नीचे किसी को नहीं पता, Gold सारा एक्सट्रैक्ट हो चुका है किसी को नहीं पता। लेकिन हमने ये देखा है, सदियों से देखा है कि Gold की धीरे-धीरे हर साल कुछ ना कुछ नई माइंस मिलती रहती हैं। अब जो ये उदाहरण जो के तौर पे आपको मैं ये बताना चाहता हूँ कि देखिए, ये जो Uganda के अंदर हुआ, ये कोई अ, आपको अचंभित कर सकता है, लेकिन जो एक्सपर्ट्स हैं वो ये बताते हैं कि एंशिएंट टाइम से अब 21वीं सदी तक अ, इसमें कोई डाउट नहीं कि टेक्नोलॉजी साल दर साल इंप्रूव हो रही है, है ना? हर साल टेक्नोलॉजी इंप्रूव हो रही है, तो अब ये बहुत आसान हो गया है नई टेक्नोलॉजी के लिए कि दुनिया भर में जो Gold है उसकी कहाँ-कहाँ पे उसकी माइंस हैं, उनको आइडेंटिफाई करना आसान हो गया है। यू नो उसका जो स्कैनिंग है पूरी दुनिया की, अर्थ क्रस्ट की, माइंस की, पहाड़ों की, यू नो इसकी स्कैनिंग करना अब आसान हो गया है। Aerial scanning, under water scanning, ज़मीन के ऊपर से स्कैनिंग, ड्रोन्स के थ्रू स्कैनिंग, अब बहुत आसान हो गया है Gold की नई-नई माइंस को ढूंढना, ठीक है। इन कंपैरिजन जो प-, पुराने, पुराने जमाने में इतनी टेक्नोलॉजी नहीं थी कि हम नई Gold माइंस को ढूंढ पाए, अब आसान हो गया है। गोइंग फॉरवर्ड, अभी तक आपको मैं एक उदाहरण के तौर पे बताऊं तो समुद्र के नीचे तो अभी टच भी नहीं हुआ है और माना यह जाता है कि समुद्र के तल के नीचे बहुत Gold है, राइट, वहां तो अभी तक कोई पहुंचा भी नहीं है। मार्स के ऊपर भी बहुत Gold है, अगर कल कोई इंसान मार्स पे पहुंच गया तो साइंटिस्ट का ये कहना है कि मार्स के ऊपर भी माइनिंग हो सकती है। अगर इतना Gold कल को फ्यूचर में आ सकता है तो ये दर्शाता है कि जैसे-जैसे टेक्नोलॉजी ग्रो करेगी माइंस को ढूंढना आसान होगा और माइंस के अंदर से Gold निकालना भी आसान होगा। अगर Uganda की जो क्लेम है, अगर मैं एक मिनट को ये सच मान लूं, क्योंकि काफी सारे लोगों का ये भी कहना है कि नहीं ये Uganda ने बोला है, अभी तक इसको वर्ल्ड Gold काउंसिल ने या कुछ और एजेंसीज ने अभी नहीं माना है, बट मैं एक मिनट को कहता हूं कि ये सच है। सपोज अगर सच भी है तो अल्टीमेटली माइनिंग के अंदर से एकदम Gold नहीं निकल जाएगा, लेकिन over the period of time जितना Gold आज दुनिया में है, मैंने कहा 11.5 Trillion है, और उतना ही अगर Uganda में मिल गया तो आने वाले समय में अगर उन्होंने इतना Gold को 10 साल 15 साल में भी निकाला तो आप सोचो कि जितनी सप्लाई आज इतने सालों में हजारों सालों में जो बनी, उतनी सप्लाई अगर 10 साल में अगर आ जाएगी तो क्या होगा? ऑब्वियसली उसकी Gold की प्राइस पे उसको फर्क पड़ेगा। Uganda ने ऑलरेडी चाइनीज माइनिंग कंपनीज को जो है ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्ट देना इशू कर दिए कि वो Gold को वहां से निकालना शुरू करें। जब माइनर्स काम करेंगे तो माइनर्स जनरली जब Gold मार्केट में कहीं ना कहीं तो डंप होगा ना, तो जब Gold की सप्लाई पीछे से बढ़ेगी और डिमांड कम होगी तो Gold के प्राइस पे इसका डेफिनेटली फर्क आ सकता है। तो यही कारण है कि Uganda की खबर को अगर एकदम एक मिनट को नकार दें कि मान लिया कि चलो Uganda की खबर गलत है और इतनी सप्लाई नहीं है, 12 Trillion नहीं है, 6 Trillion है या 5 trillion US dollar worth of gold है, सपोज फिगर गलत निकलती, फिगर कम होती, फिर भी फ्यूचर में आने वाले समय में आप नई खोज देखते रहोगे, राइट। अब इसमें होगा क्या, अ, ये जो खबर आने के बाद, देखिए खबर आ, खबर तो आ गई कि Uganda के अंदर जो है इतना Gold है। अब इसमें सबसे ज्यादा डर किसको लगेगा, इसमें सबसे ज्यादा पैनिक किसको होगा? इसमें सबसे ज्यादा पैनिक होगा अमेरिका को और जिन लोगों के पास सबसे ज्यादा Gold है। अमेरिका के पास 8100 tons of worth of gold है। जानते हैं कितना है? ये इतना है कि फ्रांस, जर्मनी और इटली, फ्रांस, जर्मनी और इटली के बराबर, मतलब जो अगले तीन देश हैं, मैंने टॉप 4 देश बोले, टॉप 4 में से पहला यूएस है 8100 टन्स, और उसके बाद जो नेक्स्ट 3 हैं उनके पास, उन तीनों के मिला के यूएस के पास, अ, सबसे ज्यादा Gold है 8100 टन। मैं इसको ऐसे एग्जांपल दूंगा कि इंडिया के अंदर 760 टन है इंडिया की गवर्नमेंट के पास। वो बात अलग है कि इंडियंस के पास हो सकता है 20-25 हजार टन हो, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट के पास 760 टन Gold है।
अब इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि अमेरिका को शक्तिशाली देश क्यों माना जाता है, क्योंकि उसके सब पास सबसे ज्यादा Gold है। अब Gold की बैकिंग जिस देश के पास इतनी हो, उसका फॉरेक्स रिजर्व में उसके पीछे बैकिंग इतनी हो, तो अब वो टर्म्स को डिक्टेट करता है, उसकी यूएस डॉलर को स्ट्रेंथ भी उसके Gold रिजर्व से मिलती है, जबकि बैकिंग नहीं है, लेकिन क्योंकि अमेरिका की इकोनॉमी जब इतना Gold है तो ऑब्वियसली वो उनको एक स्ट्रेंथ प्रदान करती है। आज अगर Uganda के अंदर इतना Gold मिलता है तो सबसे बुरी खबर ये अमेरिका के लिए, और अमेरिका कहीं ना कहीं इस खबर को दबाने की कोशिश करेगा, नंबर वन। नंबर दो, वो Uganda पे प्रेशर बना सकता है, सैंक्शंस लगा सकता है, किसी भी तरीके से कोई चीज कर सकता है। वो कह सकता है कि Uganda के अंदर जो Gold निकालने का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो मेरे माइनर्स को दिया जाए, या वो इस खबर को खंडन कर सकता है, इस खबर को वो मार्केट में दबा सकता है, आने नहीं देना चाहेगा, क्योंकि वो जानता है कि अगर अगर इतनी सप्लाई, जो दुनिया की टोटल सप्लाई 11.5 Trillion है, Gold का एग्जिस्टेंस इतना ही Uganda के अंदर मिल गया, तो उसकी पावर शिफ्ट भी हो सकती है। कल को कोई और देश Uganda के साथ मिलके पावर, नया पावर क्लेम कर सकता है दुनिया में। सोचो ना यार, दुनिया का टोटल Gold एक ही देश के अंदर मिल जाए तो क्या होगा। तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग टाइम भी है, पॉलिटिकली भी इसको आप समझने की कोशिश करो कि अलग लेवल के प्रेशर बनने वाले हैं, क्योंकि इस वक्त सबसे ज्यादा इनसिक्योर यूएस और जिनके पास सबसे ज्यादा Gold है वो फील कर रहे होंगे कि यार अगर Uganda में इतना Gold मिल गया तो हमारे Gold की वैल्यू तो आधी रह जाएगी या कम हो जाएगी over the period of time. ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, अब सपोज करिए कि Gold के अंदर बहुत सारे जो लोग हैं, जैसे इंडिया दुनिया का सबसे बड़ा कंज्यूमर है Gold का। अब उन्होंने Gold के अंदर अगर पैसे लगाए हुए, राइट, और इंडियंस के पास इतना हम Gold की बचपन से हमें बोला जाता है Gold में सेव करो, Gold सभी देश घर के अंदर होता है और Gold को एक बेहतर स्टोर ऑफ वैल्यू भी माना जाता है और बेहतर वैल्यू स्टोर ऑफ वैल्यू है भी, इसमें कोई डाउट नहीं है इन कंपैरिजन टू जितने भी ऑप्शंस हैं। और Gold ने इतने सालों से आपको आपकी जो परचेजिंग पावर है उसको रिटेन करके रखा। लेकिन with the technology in future ये आपके लिए जानना जरूरी है कि अगर ऐसे ही माइंस मिलते रहे, ऐसे ही अगर Gold की सप्लाई बढ़ती रही, तो Gold की जो प्राइस पोटेंशियल है, जो Gold का जो स्टोर ऑफ वैल्यू का जो you know उसका जो लिमिटेशंस है, उसको वो झेलनी पड़ेंगी अगर सप्लाई इसी तरीके से बढ़ती रही। देखिए, किसी भी एसेट को स्टॉक टू फ्लो रेशियो में आंका जाता है। जिस एसेट की स्टॉक टू फ्लो रेशियो जो है वो ज्यादा होती है, उसकी जो उतनी ही उसको बेहतर स्टोर ऑफ वैल्यू के तौर पे जाना जाता है। स्टॉक टू फ्लो रेशियो का मतलब ये होता है कि कितना जो वो पर्टिकुलर एसेट है वो ऑलरेडी मार्केट में आ चुका है, मतलब कितना माइन हो चुका है, कितना एग्जिस्टेंस में आ चुका है और कितना उसकी सप्लाई पर एनम उसकी आगे आने वाली है। तो ये जिसकी सप्लाई, जिसकी ज्यादा माइनिंग हो चुकी है और सप्लाई जितनी उसकी साल दर साल जो उसकी आप जब कैलकुलेट करते हो तो उस हिसाब से stock stock to flow ratio आती है। तो स्टॉक टू फ्लो रेशियो जिस एसेट की सबसे ज्यादा होती है वो बेहतर स्टोर ऑफ वैल्यू माना जाता है। और सदियों से Gold की जो स्टॉक टू फ्लो रेशियो रही है वो सबसे नंबर वन रही है, अव्वल रही है, क्योंकि कितना Gold मार्केट में आ चुका है ये पता है और उसकी सप्लाई का भी आकलन एक आप कैलकुलेट कर सकते हो कि Gold का साल दर साल कितनी सप्लाई आती है। जैसे कि एक उदाहरण के तौर पे Gold की सप्लाई 1.78% टू 2% के बीच में रहती है हर साल। इतनी Gold की सप्लाई हर साल आती है। तो ये प्रेडिक्टेबिलिटी है कि अच्छा Gold इतना है और इतनी परसेंट सप्लाई जो है उसकी और हर साल आती है। तो ये जो प्रेडिक्टेबिलिटी है ये बताती है कि Gold काफी मार, जो मार्केट में और जो उसकी सप्लाई है वो बहुत कम है in respect to the total stock that is available in the market. अब किसी का स्टॉक भी अवेलेबल है और उसकी सप्लाई बहुत बड़ी है फ्यूचर में, you know, तो वो उतना ही उसकी स्टॉक टू फ्लो रेशियो उसकी नीचे होती है। अब जैसे Bitcoin के केस में लीजिए, Bitcoin कितना सप्लाई हो चुका है ये आज के दौर में सबको पता है, ओपन सोर्स कोड है, सब कुछ वेरीफाइबल है। आप ये बता सकते हो कि 21 मिलियन में से इतना जो Gold है वो एग्जिस्टेंस में आ चुका है और क्योंकि उसकी जो हर चार साल बाद हाविंग होनी है, कितना Gold आना है 2140 तक, वो भी आप बता सकते हो। तो वो साल दर साल कम होती जा रही है सप्लाई और स्टॉक हमें उसका पता है। तो स्टॉक टू फ्लो रेशियो में पहले Gold नंबर वन होता था सबसे ज्यादा, स्टॉक टू फ्लो रेशियो सबसे हाई होती थी। अब Bitcoin की स्टॉक टू फ्लो रेशियो सबसे हाई है, इसीलिए वो उस एसेट को as a store of value special बनाती है। तो अगर हम Bitcoin से कंपेयर करें आज की डेट में Gold को, तो देखिए हमने ये देखा कि इतने सदियों में 5000 6000 साल बाद आज Gold की एक नई माइन मिल गई और जितना Gold आज तक दुनिया में है उतना ही Gold एक देश के अंदर वो क्लेम कर रहा है कि और मिल गया। अब Bitcoin के साथ खास बात यह है कि as a digital gold Bitcoin को माना जाता है। तो Bitcoin के साथ खासियत ये है कि Bitcoin की डिमांड दिन प्रतिदिन बढ़ रही है और आने वाले 100 सालों में और बढ़ेगी, 50 सालों में बढ़ेगी, 20 साल, 30 साल, 40 साल और ज्यादा बढ़ेगी, क्योंकि Bitcoin का नेटवर्क और ज्यादा स्ट्रांग होता चला जाएगा और मजबूत होता चला जाएगा। तो जब इसके अंदर जो इंस्टीट्यूशनल मनी या और जिस हिसाब से इसकी ग्रोथ हो रही है, जिस हिसाब से इसके अंदर इंस्टीट्यूशंस एंटर कर रहे हैं, तो फ्यूचर के अंदर क्या होगा कि इतनी डिमांड होने के बाद भी Bitcoin की सप्लाई नहीं बढ़ाई जा सकती। मतलब जिस दिन Bitcoin पूरे 21 मिलियन माइन हो जाएंगे, एक सिंगल सतोशी भी आप एक्स्ट्रा माइन नहीं कर पाओगे। ये Bitcoin को स्पेशल बनाता है। तो जो ये सर्टेनिटी है, मतलब अब सपोज करो Gold में कहीं ना कहीं एक अनसर्टेनिटी हुई कि यार ये क्या हुआ, जितना Gold आज तक माइन हुआ उतना और मिल गया एक देश के अंदर। लेकिन Bitcoin के अंदर ये सर्टेनिटी है कि एक सिंगल सतोशी माइन नहीं हो सकता कि अगर जिस दिन 21 मिलियन Bitcoin जो है वो माइन हो गए। अब इसमें बहुत सारे क्रिटिक्स ये कहते हैं कि सर कहीं ना कहीं ना ये थ्योरी जो इतनी कन्विक्शन आती कहाँ से है कि मतलब अल्टीमेटली है तो Bitcoin एक सॉफ्टवेयर का कोड ही ना, तो सॉफ्टवेयर का कोड है, अगर इस सॉफ्टवेयर के कोड में अगर चेंज हो जाएगा या इसके अंदर सबने मिलके बोल दिया कि नहीं नहीं सप्लाई बढ़ा देते हैं और लोग जनरली बाय नेचर करप्ट होते हैं, सारे मिलके अगर इसको कर देंगे तो कैसे सर? इस, इस बात की कन्विक्शन समझ नहीं आती। तो मैं आज आपको समझाता हूँ। देखिए, जब Bitcoin का जो कोड है वो जब डिजाइन हुआ तो सतोशी नाकामोतो ने उसके अंदर जो 21 मिलियन Bitcoin की जो सप्लाई है वो उसके अंदर फिक्स कर दी, जिसे कहते हैं ना हार्ड कैप, राइट। तो हार्ड कैप का मतलब ये कि उसके जो कोड के अंदर जो 21 मिलियन Bitcoin जो टोटल एग्जिस्ट करेंगे वो मेंशन कर दिया कोड के अंदर। अब ये जो Bitcoin एक्चुअली में सही कहते हैं आप कि Bitcoin एक सॉफ्टवेयर का कोड ही तो है, जिसके जो रूल्स हैं, जो उसके अंदर किस तरीके से वो गवर्न होगा, किस तरीके से चीजें होंगी, कितने टाइम के बाद ब्लॉक इशू होंगे, कितने साल के बाद हार्विंग होगी, कितने नंबर ऑफ ब्लॉक्स जब निकल जाएंगे तो हार्विंग होगी, कितने टोटल Bitcoin जो है वो एग्जिस्टेंस में रहेंगे, कैसे नोड्स ऑपरेट करेंगी, कैसे माइनर्स ऑपरेट करेंगे, माइनर्स का क्या रिवॉर्ड होगा, ये सारी चीजें जो है वो Bitcoin के सॉफ्टवेयर का जो, जो सॉफ्टवेयर है उसमें वो डिजाइन बाय डिजाइन है। अब देखिए, जब होगा क्या कि सपोज करिए कि सप्लाई बढ़ानी है, चलो एक मिनट को आपका जो पॉइंट इस पे चर्चा करते हैं। अब कोई यहाँ पे सबसे ज्यादा फायदा किसको होगा अगर Bitcoin की सप्लाई बढ़ जाए? अगर 21 मिलियन से कोई कहता है कि जी 50 मिलियन सप्लाई हो जाए करनी है Bitcoin की, सबसे एक हाइपोथेटिकल एग्जांपल लेते हैं, सबसे ज्यादा फायदा माइनर को होगा, क्योंकि सपोज माइनर कौन होता है? माइनर को क्या होता है कि जब वो ब्लॉक को माइन करता है तो माइनर को बदले में बिटकॉइंस मिलते हैं। अगर टोटल Bitcoin की सप्लाई बढ़ा दी जाएगी तो ऑब्वियस सी बात है जो माइनर है उसको ज्यादा Bitcoin मिलेंगे एज अ रिवॉर्ड, मिलेंगे कि नहीं, है ना? और जब ज्यादा Bitcoin मिलेंगे तो आपको लगेगा कि हाँ यार, माइनर को लगेगा कि वाह यार मेरे को तो ज्यादा Bitcoin मिलेंगे तो मैं ज्यादा अमीर हो जाऊंगा, है ना, ज्यादा पैसे बनाऊंगा। तो सबसे ज्यादा फायदा, फायदा इसमें माइनर को हो सकता है। और बाय, और माइनर जो है, माइनर का सबसे बड़ा इंसेंटिव है कि अगर Bitcoin की सप्लाई बढ़ा दी जाए, और माइनर ने इस चीज को पुश किया। एक मिनट को हम एग्जांपल पकड़ लेते हैं। अगर आपको मैं ये बोलूं कि सपोज Bitcoin के अगर माइनर ये प्रपोजल लेके आता है, नेटवर्क इस तरीके से डिजाइन है कि इसमें सिर्फ माइनर के कह देने से या माइनर के चाहने से कुछ भी नहीं है। माइनर के Bitcoin की सप्लाई बढ़ा देने के जो रेपरकशंस है, जो इसके आफ्टर इफेक्ट्स है, वो बहुत खतरनाक है। वो कैसे, ये समझिए। Bitcoin की जो खासियत है, जो Bitcoin के अंदर इतना पैसा उसके अंदर जो लग रहा है, या इतने कंपनीज उसके अंदर विश्वास जता रही हैं, इतने दुनिया के लोग उसके अंदर जो विश्वास जता रहे हैं, उसकी जो सबसे बड़ी जो Bitcoin की आज की डेट में जो अट्रैक्टिव चीज है कि वो उसकी स्केर्सिटी है। उसका जो ये उस स्केर्सिटी भी गलत वर्ड है, इनफैक्ट जो उसकी लिमिटेड सप्लाई है। आज पूरी दुनिया को पता है कि Bitcoin की सप्लाई 21 मिलियन है। कल को अगर ये रूल पास हो जाए कि Bitcoin 21 मिलियन से 50 मिलियन हो जाएगा, राइट, तो क्या होगा? अचानक मार्केट में जो Bitcoin की प्राइस है वो क्रैश कर जाएगी। क्यों? क्योंकि जब आपको पता है कि 21 मिलियन से 50 मिलियन हो जाएंगे तो Bitcoin की जो प्राइस है वो टोटली, टोटली या पार्शियली या उस समय क्या होगा, लेकिन आप सोचो कि अगर 50 मिलियन अगर पारित हो जाए तो Bitcoin की जो प्राइस है वो क्रैश हो जाएगी, क्योंकि Bitcoin की सप्लाई बढ़ गई, राइट। जो उसका सबसे खास अट्रैक्टिव पॉइंट था Bitcoin का, ठीक है। तो अब माइनर ये सोचेगा कि यार मेरे रिवॉर्ड में तो Bitcoin मुझे ज्यादा मिल गए, लेकिन जब मैं बेचने जा रहा हूं तो मेरा जो टोटल में पहले आ, मेरा जो जो Bitcoin को बेच के पैसे मिलते थे अब तो उसके आधे भी नहीं मिलते, क्योंकि नंबर ऑफ Bitcoin तो मेरे बढ़ गए, लेकिन जो Bitcoin की प्राइस है वो क्रैश कर गई। क्यों क्रैश कर गई? क्योंकि जो उसका सबसे अट्रैक्टिव पॉइंट था, जो Bitcoin का जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट था, जो लिमिटेड सप्लाई जो थी, वो अब बढ़ गई, और अब वो बढ़ा दी गई तो बढ़ाने से जो उसकी प्राइस है वो क्रैश कर गई। काफी सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस निकल गए, काफी सारे लोग निकल गए। तो जो ओवरऑल अगर आप रैशनल एक थिंकिंग होती है तो उसमें आप देखोगे कि यार अरे क्या फायदा हुआ Bitcoin की सप्लाई बढ़ा देने से, राइट। चलो मान लिया कि ये जो इंसेंटिव जो मॉडल है इसको एक मिनट को दरकिनार करते हैं, मान लिया कि नहीं, फिर भी माइनर ने पुश करा, माइनर ने पुश करा कि यार नहीं ये तो होना चाहिए, Bitcoin की सप्लाई बढ़ा देनी चाहिए। देखिए Bitcoin का जो नेटवर्क है अकेला माइनर उसको नहीं चलाता, इनफैक्ट माइनर तो एक तरीके का एजेंट है, राइट, और वो टेम्पररी उस सिस्टम के अंदर है Bitcoin के नेटवर्क में। क्यों, मैं आपको बताता हूँ। जैसे Bitcoin का जो नेटवर्क है उसको माइनर का काम क्या है? माइनर का काम है कि जब तक Bitcoin इतना बड़ा ना हो जाए कि वो सेल्फ सफिशिएंट हो जाए, बड़ा इंपॉर्टेंट वर्ड बोल रहा हूँ, सेल्फ सफिशिएंट का मतलब है कि जो Bitcoin के नेटवर्क में इतनी एक टाइम आएगा जब Bitcoin नेटवर्क इस तरीके से डिजाइन है कि Bitcoin की जो इंसेंटिवाइजेशन है माइनर्स का वो ट्रांजैक्शन फीस से आएगा, राइट। तब जो Bitcoin सारे ब्लॉक जब माइन हो जाएंगे, और 21 बिलियन Bitcoin माइन हो जाएंगे, तो जो Bitcoin का जो रिवॉर्ड होगा, जो ब्लॉक का रिवॉर्ड होगा, वो ट्रांजैक्शन फीस से आएगा, राइट। तब कोई नया Bitcoin तो जनरेट होगा नहीं, ठीक है। तो Bitcoin का जो माइनर है वो एक तरीके का एजेंट है, वो नेटवर्क को कंट्रोल नहीं करता। जो नेटवर्क के अंदर जो असली जो अहमियत है वो है नोड्स की, और जो कि हजारों लाखों की तादाद में जो वॉलंटियर्स हैं जिन्होंने अपने कंप्यूटर की प्रोसेसिंग पावर जो है वो दे रखी है नेटवर्क को, जिनके कंप्यूटर के ऊपर जो पूरा का पूरा Bitcoin का नेटवर्क, उनका लेजर जो है वो डाउनलोडेड है, जो माइनर की हर एक चीज को वेरीफाई करते हैं, हर एक एक्शन को वेरीफाई करते हैं। जब माइनर ब्लॉक को माइन करता है तो पूरे नेटवर्क में प्रोपोगेट करता है कि मैंने ब्लॉक को माइन कर लिया है। तो जो ये ये नोड्स ही तो है जो मिलके, जो नोड्स जो है वो इंडिपेंडेंटली जो वेरीफाई करती हैं कि माइनर ने प्रूफ ऑफ उस उसके अंदर जो ट्रांजैक्शन है वो वैलिड है कि नहीं है, जो उसके अंदर प्रूफ ऑफ वर्क है कि नहीं उस ब्लॉक के अंदर, और सारे इसने जो रूल है नेटवर्क के वो इसने माइनर ने जो है फॉलो किए कि नहीं। जब वो सारे नोड्स जो है मिलके जब वो जब ओके करते हैं तब जाके माइनर को जो है वो रिवॉर्ड मिलता है, तब जाके ब्लॉक जो है वो ब्लॉकचेन में लगता है, ठीक है ना। तो ये जो नोड्स हैं जब तक ये अग्री नहीं करेंगी, राइट, जब तक इनके इनका ओके नहीं होगा तब तक जो है नेटवर्क के अंदर कोई चेंज हो ही नहीं सकता, राइट। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे कि 2017 में 95% माइनर्स ने ये कह दिया कि जो ब्लॉक का साइज है, जो Bitcoin का ब्लॉक है, इसको बढ़ा दिया जाए, राइट, इसको ब्लॉक के साइज को बढ़ा दिया जाए ताकि ज्यादा ट्रांजैक्शंस हो पाए, ज्यादा स्केलेबल हो जाए Bitcoin का नेटवर्क। तो जब उन्होंने ये प्रपोजल डाला, क्योंकि माइनर्स को लगा कि उस टाइम कम माइनर्स होते थे, तो माइनर्स 2017 में शक्तिशाली हो गए। कुछ चंद माइनर्स जो थे उनके पास इतनी माइनिंग कैपेसिटी थी, उनको लगा कि वो अब जो है वो जो वो कहेंगे वही होगा। तो 95% माइनर्स ने ऑलमोस्ट इस कंसेंसस पे आ गए थे कि हमारा ब्लॉक साइज जो है वो बढ़ा दिया जाए, लेकिन जो नोड्स हैं वो डिसएग्री कर गई। ये जो नोड्स हैं, ये जो नोड्स हैं, ये बेसिकली सिंगल इंडिविजुअल जो होते हैं, मैं और आप जैसे अपने घरों से लैपटॉप्स के थ्रू, कंप्यूटर्स के थ्रू, डेस्कटॉप के थ्रू हजारों लाखों लोग जो वॉलंटियर इस नेटवर्क को चला रहे हैं, इनकी इंपॉर्टेंस को समझने की कोशिश करिए। तो अगर माइनर ने बोल भी दिया, माइनर ने मान भी लिया कि नहीं हमें सप्लाई बढ़ानी चाहिए, तो जो नोड्स हैं जब तक वो अग्री नहीं करेंगी और तब तक जो है मेजॉरिटी ऑफ नोड्स जब तक अग्री नहीं करेंगी तब तक ये नहीं होगा। और उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट फ्रेटर्निटी होती है, वो है डेवलपर्स की, जो Bitcoin के कोड को, को में जो अपडेट्स होते हैं, जो Bitcoin के कोड को मेंटेन करते हैं, उसकी जो हमेशा ऑडिटिंग करते रहते हैं। तो ये Bitcoin के जो डेवलपर्स होते हैं जब तक वो भी अग्री नहीं करेंगे तब तक जो है इसके अंदर आप नेटवर्क के अंदर चेंज नहीं कर सकते। और अगर मैं ये कहता हूं एक मिनट को कि तीनों जो है वो अग्री, मतलब कि आप एक ऐसा एक ऐसा सिनेरियो लेते हैं कि कि नहीं यार Bitcoin के माइनर ने प्रपोज किया, डेवलपर्स ने भी बोला ठीक है चेंज कर देते हैं, और कुछ नोड्स भी हैं, सारी हजारों लाखों नोड्स हैं तो सबका तो मानना इम्पॉसिबल है। मैं कहता हूँ कुछ नोड्स ने बोला कि अरे हम आपके साथ हैं, आगे बढ़ो। तो इसका प्रोसेस सिंपल है कि जो ब्लॉकचेन, जो Bitcoin की जो डेवलप जो डेवलपिंग टीम है, जो कोड लिख वाली टीम है, वो कोड को प्रपोज करेंगे, राइट। कोड को प्रपोज करने के बाद जो कम्युनिटी है उसके अंदर वो चर्चा बनेगी। यूजर्स जो है Bitcoin के, मैं और आप जो चाहे नोड रन नहीं भी करते हैं, बट ओवरऑल एक पूरे दुनिया के अंदर एक चर्चा का विषय बनेगा। जो कोड है वो प्रपोज किया जाएगा कि इसके 21 मिलियन से अब इसको 51 मिलियन Bitcoin जो हम प्रपोज करते हैं। उसके बाद ये कम्युनिटी तक जाएगा, उसके बाद कम्युनिटी के की जो वोटिंग्स हैं वो देखी जाएगी। Bitcoin का जो कोड जो लिखते हैं उन्होंने इसे प्रपोज किया, ये जो कोड है ये नोड्स ने माइनर्स ने पुश किया, माइनर्स ने पुश किया कि इसको Bitcoin के सप्लाई को बढ़ा दिया जाए। Bitcoin का जो कोड लिखते हैं, जो सॉफ्टवेयर टीम है, जो कोड डेवलपर्स हैं, उन्होंने इसको पब्लिश कर उस किया, उस उस प्रपोजल को आगे कम्युनिटी के अंदर भेजा, कम्युनिटी में चर्चा हो रही है, उसके बाद ये बात नोड तक पहुंची, नोड्स ने इस चीज को समझा और उसके बाद जो फाइनली जब डिजाइन हो गया, जब ये डिसाइड हो गया कि हम इस कोड को जो है इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं और उस कोड के अंदर 50 मिलियन जो है वो Bitcoin उसके अंदर जब डाल दिए और जब फाइनली ये इम्प्लीमेंटेशन का टाइम आया तो क्या होगा? तो होगा ये कि जो जो कोड है, जो चेन है, वो दो भागों में बढ़ जाएगी। एक चेन वो होगी जिस चेन के अंदर जो नोड्स अग्री करती हैं फिफ्टी, 50 मिलियन Bitcoin के लिए, जो माइनर्स अग्री करते हैं और जो डेवलपर टीम है जो उस पर काम कर रही है, जिस चीज उसको सपोर्ट कर रही है, वो एक चेन हो जाएगी। और एक चेन वो रह जाएगी जहां पे जो, जो डेवलपिंग टीम, जो डेवलपर कोड है, जो कोडर्स हैं, जो अग्री नहीं करते हैं, वो कहते हैं नहीं 21 मिलियन ही रहेगा। जो माइनर अग्री नहीं करते हैं कि नहीं 21 मिलियन ही रहेगा। और जो नोड्स अग्री करती हैं, डिसअग्री करती हैं, जो कि नहीं 50 मिलियन नहीं होना चाहिए, 21 मिलियन ही होना चाहिए, वो ओरिजिनल चेन पे ही रहेंगी। तो जो चेन है वो दो भागों में बढ़ जाएगी, जिसको हम फोर्क भी कहते हैं। एक वो जो कहती है कि 50 में वन, 50 मिलियन और वो, वो इस तरह पे चली गई, वो माइनर्स, नोड्स और डेवलपर टीम, और एक जो ओरिजिनल चेन है जो 21 मिलियन वाली है वो उसी पे रह गई। अब दोनों चेन्स के बीच में जो कंपटीशन होगा वो हैश रेट का और माइनिंग पावर, जो हैश रेट जिसे कहते हैं, जो कौन सी चेन पे माइनर ज्यादा है और, और जो मार्केट शेयर है उस वो उस अल्टीमेटली उस पे जो है वो डिसाइड करेगा कि कौन सी चेन जो है वो सक्सेसफुल है और कौन सी चेन जो है वो आगे चल के फ्यूचर में जो सबसे ओरिजिनल चेन है, जिस पे सबसे ज्यादा हैश पावर है, सबसे ज्यादा यूजर्स हैं, सबसे ज्यादा नोड्स हैं, that chain stands up, uh, you know, uh, better chance to prosper than the, than the chain with a lesser number of nodes and the lesser number of hash rate and lesser number of miners. वो चेन का जो सक्सेस रेट है वो obviously you cannot compare with the chain that has the maximum number of hash rate, miners and nodes. और हमने ये देखा है कि पहली बार नहीं है कि Bitcoin की जो, जो चेन है वो स्प्लिट नहीं हुई है। Bitcoin कैश एक क्लासिक एग्जांपल है, Bitcoin Gold, Bitcoin एसवी, ये सारे Bitcoin से ही फोर्क हुए हैं और ये इनकी आप आज हालत देख सकते हो। ये आज के डेट में आपको नॉन एग्जिस्टेंट दिखते हैं। कॉइन मार्केट कैप पे आप चले जाओ, इनकी जो सक्सेस है, इनकी जो हैश रेट्स है, इनकी जो सपोर्ट है, इनकी जो नोड्स हैं, इनकी जो माइनर्स हैं, आप उसको जब कंपेयर करते हो ओरिजिनल चेन से, आपको दिखता है।
अ, दोनों में फर्क। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था। तो इसीलिए, इसीलिए मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये तो मैंने बहुत ही हाइपोथेटिकल में उसमें चला गया, लेकिन फिर भी ये बताना पॉइंट बहुत जरूरी था, पता है, क्योंकि ये क्वेश्चन दिलों, दिमाग में जरूर आता है कि यार है तो सॉफ्टवेयर का कोड ही ना, क्या गारंटी है सप्लाई बढ़ा दी जाए, क्या गारंटी है ब्लॉक साइज बढ़ा दिया जाए। हो सकता है भाई, थ्योरेटिकली हो सकता है। मैंने आपको थ्योरेटिकली बता दिया और थ्योरेटिकली ये भी प्रूव कर दिया कि होने के बाद चेन दो भागों में बढ़ जाएगी। तो जो ओरिजिनल चेन है वो एग्जिस्टेंस में रहेगी और जो ओरिजिनल चेन है, अ, जो लोग 21 बिलियन Bitcoin में बिलीव करते हैं कि नहीं इसकी सप्लाई नहीं बढ़नी चाहिए, वो उसी के साथ रहेंगे, यूजर्स जो थे वो उसी के साथ रहेंगे, आपके Bitcoin ओरिजिनल चेन पे ही रहेंगे और आपकी जो, जो फोर्क हो जाएगा, राइट, वो एक अलग डायरेक्शन में चली जाएगी। तो उसकी, अ, यू नो जो, अ, जो सक्सेस है वो उस पर डिपेंड करेगी कितनी माइनर्स, कितना हैश रेट, कितनी नोड्स जो है, अ, उसे सपोर्ट करती हैं उस चेन को। ये नहीं कह रहा हूँ कि वो चेन खत्म हो जाएगी, वो एग्जिस्ट, जैसे आज Bitcoin कैश, Bitcoin एसवी ये सब है, लेकिन हमने देखा कि Bitcoin एसवी पे कितने अटैक होते रहते हैं। Bitcoin कैश का भी हमने देखा कि उसकी इतनी ज्यादा अडॉप्शन या इतनी ज्यादा उसके अंदर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस उसके अंदर इंटरेस्टेड नहीं है, बिकॉज कहीं ना कहीं जो वो चेन है उसका जो हैश रेट है, अ, वो when compared to the main chain that is Bitcoin वो कहीं पे भी नहीं है। बिकॉज, अ, एक नेटवर्क को जो सिक्योर बनाता है वो उसका जो हैश रेट है, मतलब कि जितना हैश रेट उसके ऊपर है, ए, अगर हम प्रूफ ऑफ वर्क में देखें तो उतना ही डिफिकल्ट होता है उस चेन के ऊपर 51% अटैक करना। मतलब आप इसको ये समझो ना कि एक नेटवर्क को सिक्योर करने के लिए एक, अ, बहुत ज्यादा एनर्जी का इस्तेमाल हो रहा है और एक नेटवर्क को सिक्योर करने के लिए, मतलब ये समझो एक नेटवर्क को सिक्योर करने का मतलब है, उसको कंपेयर करता हूँ लाल किला से कि एक नेटवर्क लाल किला है और एक नेटवर्क एक, यू नो, अ, कोई भी नॉर्मल सा एक दरवाजा है, तो तोड़ना किसको आसान है? लाल किला को तोड़ना मुश्किल है और उस छोटे से दरवाजे को तोड़ना आसान है। तो ये जो 51% अब चे-, जब तक अटैक नहीं हुआ तब तक तो दोनों सिक्योर लग रहे हैं, जब अटैक्स होते हैं तब इनकी वल्नरेबिलिटीज का पता लगता है। लंबा हो गया वीडियो, मैं ये मानता हूं, लेकिन आज आपको एक चीज पता लग गई होगी कि क्यों ये माना जाता है कि as a store of value जब हम Bitcoin और Gold का जब हम कंपेयर करते हैं तो आप समझ सकते हैं कि क्यों आपको ये बोला जाता है, क्यों आपको ये आगे आने वाले टाइम में जो बिट-, Bitcoin है क्यों as a store of value एक बेहतर विकल्प है। अब आपको करना क्या चाहिए? क्या आपको सारा Gold बेच के Bitcoin में आ जाना चाहिए? नहीं, और घबराने की भी जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं कि Uganda के अंदर जो Gold आज मिला है वो अगले 5 साल, 7 साल, 8 साल, 10 साल, मैंने आपको बोला अमेरिका अमेरिका सबसे ज्यादा इनसिक्योर है। अमेरिका को अगर ये, ये खबर अगर उसको ये प्रूव हो गई कि Uganda के अंदर इतना Gold मिला है, तो अमेरिका आने ही नहीं देगा उस Gold को मार्केट में उस लेवल पे। कुछ ना कुछ वो स्कीम निकाल लेगा, क्योंकि सबसे ज्यादा ट्रबल उसके Gold को है जो आज वो यू नो एक स्टेटस पे बैठा हुआ है 81,000 टन्स के, सब जहाँ से वो पावर ड्राइव करता है। तो आने वाले टाइम बड़ा इंटरेस्टिंग है देखने वाली, लेकिन बहुत लंबे समय तक Gold की सप्लाईज दबी नहीं रहेंगी। जो टेक्नोलॉजी जिस हिसाब से इंप्रूव हो रही है उस हिसाब से दुनिया भर में जो Gold है उसकी खोज बढ़ती ही चली जाएगी। लेकिन जो Bitcoin है उसकी सर्टेनिटी है कि उसकी सप्लाई कभी नहीं बढ़ने वाली। अब आपको क्या Gold बेच के Bitcoin में आ जाना चाहिए? मैं बिल्कुल ऐसा नहीं कह रहा, लेकिन जिस तरीके से आप साल दर साल अपने 100 रुपए अगर पूरे Gold के अंदर as a store of value invest कर रहे थे, कुछ एक्सपोजर आप Bitcoin में भी ले सकते हैं। Bitcoin की in terms of age gold की एज से कंपेयर करें तो वो जन्मा ही नहीं है Gold के सामने। लिटरली 10, 12, 13, 14 साल की एज 5000 साल के रिकॉर्ड के सामने कुछ भी नहीं है। इसीलिए मैं आपको थोड़ा अमाउंट एक्सपोजर करने के लिए कह रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप अपनी Gold की पोजीशन सारी Bitcoin में ट्रांसफर कर देना। ऐसा ना हो कि कल को जब जो बातें हैं वो प्रूव हो जाए, Gold पूरा मार्केट के अंदर सप्लाई के फॉर्म में आ जाए, तो आप उस समय ये करो कि यार काश मैंने Bitcoin के अंदर थोड़ा सा एक्सपोजर ले लिया होता। वो एक्सपोजर अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से लें। ये कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, लेकिन ये बताने की कोशिश की जा रही है कि आप चाहे वो 5%, 10% से आप अपने रिस्क एपेटाइट के हिसाब से वो एक्सपोजर ले सकते हैं, ताकि फ्यूचर में आपको किसी भी तरीके का रिग्रेट ना रहे कि यार काश के मैंने उस विकल्प के अंदर भी थोड़ा सा एक्सपोजर लिया होता। फिर से मैं ना ही कोई फाइनेंशियल एडवाइजर हूँ, ना ही मैं कोई फाइनेंशियली एडवाइस कर रहा हूँ, लेकिन बहुत सारे लोग इस वीडियो को सु-, सुनने के बाद ये सोच रहे होंगे कि करूँ तो करूँ क्या। तो मैं उन्हीं लोगों को ये आगाह कर रहा हूँ कि कहीं वो ऐसा ना करें कि अपनी सारी Gold की पोजीशन को डाइल्यूट करके Bitcoin के अंदर, अ, एंटर कर जाए। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो यार प्लीज लाइक जरूर करिएगा। मेरे वीडियोस थोड़े से कैंडिड डिस्कशन वाले होते हैं, नेचुरल होता है, बिना एडिट के वीडियो होता है। मतलब आपको किसी भी यहाँ पे आपको एडिट नहीं, ऐसा फील नहीं होगा कि मैंने कुछ एडिट करा या मैं कुछ अपने वर्ड्स को च्यू कर गया। जो है वो सामने ऐसा लग रहा होगा आपको कि मैं आपके सामने बैठ के कन्वर्सेशन कर रहा हूँ। यही खासियत है, अ, Bitinning की, यही खासियत है, अ, हमारे चैनल की। इसको चैनल का नंबर बहुत कम है। अगर आप ये चाहते हैं कि मैसेज ज्यादा लोगों तक पहुंचे, प्लीज चैनल को सपोर्ट करने के लिए लाइक करिए, अ, बेल आइकन को प्रेस करिए और अपने दोस्तों यारों में शेयर करिए। ये सिर्फ Crypto का चैनल नहीं है, ये चैनल है आपकी समझ को बढ़ाने के लिए। Crypto, फाइनेंस, वेब थ्री, ये इन चीजों की आपकी समझ को बढ़ाने के लिए चैनल है। प्लीज सपोर्ट करिए चैनल को। With this thought, thank you very much, have a great evening, thank you.